हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। आज बात करेंगे नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती uttarakhand 2024 के बारे में। तो टोटल 2350 पदों पर नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती होनी थी uttarakhand में, लेकिन अभी तक भर्ती प्रक्रिया शुरू नहीं हो पाई है। तो इस वजह से जो डीएलएड अभ्यर्थी हैं uttarakhand के, उनके द्वारा यहाँ पे आंदोलन आंदोलन करने की यहाँ पे चेतावनी दी है शासन और शिक्षा विभाग को। तो क्या है इसकी पूरी अपडेट, साथ ही नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती को लेकर यहाँ पे यहाँ पे शिक्षा विभाग क्या कह रहा है उसके बारे में वीडियो में आगे बात करेंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं, डीएलएड प्रशिक्षुओं ने दी आंदोलन की चेतावनी। नियमावली न बनने से खपा डीएलएड अभ्यर्थियों ने आंदोलन की चेतावनी दी है। uttarakhand द्विवर्षीय डायट डीएलएड बीटीसी संगठन के बयान जारी कर कहा है कि प्राथमिक शिक्षा सेवा नियमावली के संशोधन में देरी से शिक्षकों के रिक्त पदों पर भर्ती नहीं हो पा रही है। इस कारण बेरोजगार प्रशिक्षुओं ने साथ ही प्रदेश के नौनिहालों का भविष्य चौपट हो रहा है। तो यहाँ पे 2350 पदों पर यहाँ पे शिक्षा विभाग के द्वारा कहा गया था कि 2350 पदों पर uttarakhand में प्राथमिक शिक्षक भर्ती होगी, लेकिन मामला यहाँ पे सुप्रीम कोर्ट पहुँच गया था। ये आप सभी जानते हैं, जो आपका बीटीसी बीटीसी वर्सेस बीएड था और डीएलएड वर्सेस बीएड था। बीएड नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती से पूर्णतः बाहर है, ये आप सभी जानते हैं। लेकिन गतिमान शिक्षक भर्ती जो चल रही है uttarakhand में 2350 और 451, उसका यहाँ पे शिक्षा विभाग डिसीजन नहीं ले पा रहा है कि चयनित बीएड अभ्यर्थियों क्या इस भर्ती में सम्मिलित होंगे और जिन अभ्यर्थियों की तरह फॉर्म भरे गए थे क्या वो गतिमान शिक्षक भर्ती में रहेंगे या नहीं रहेंगे। इसलिए भी यहाँ पे सरकार अभी तक या शिक्षा विभाग कोई भी डिसीजन नहीं ले पाया है। सुप्रीम कोर्ट के डिसीजन का यहाँ पे वेट कर रही है शिक्षा विभाग। साथ ही जो नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती होनी है उसमें शिक्षा विभाग के द्वारा कहा जा रहा था कि पुरानी सेवा नियमावली को यहाँ पर संशोधित करके बीएड को बाहर किया जाएगा और नई जो प्राथमिक शिक्षक भर्ती होगी उसमें सिर्फ डीएलएड अभ्यर्थी प्रतिभाग करेंगे। तो जो कैबिनेट की बैठक हुई थी उसमें भी कहा जा रहा था कि इस नियमावली में मोहर लग सकती है और बीएड को जो सेवा नियमावली बनेगी नई संशोधित उससे बाहर किया जाएगा और तभी नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती आएगी, लेकिन नहीं हो पाया है अभी तक। तो इस वजह से जो डीएलएड अभ्यर्थी है uttarakhand के डायरेक्ट डीएलएड अभ्यर्थी और अदर स्टेट डीएलएड अभ्यर्थी, उनके द्वारा कहा जा रहा है कि जल्द अगर प्राथमिक शिक्षक भर्ती नहीं आती है तो वो आंदोलन करेंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं शिक्षा विभाग का स्टैंड आपको पता ही होगा। साथ ही जो डीएलएड अभ्यर्थी हैं उनके द्वारा अपने स्थानीय विधायक, शिक्षा मंत्री और शिक्षा विभाग और शिक्षा मंत्री और मुख्यमंत्री को ज्ञापन सौंप के भी कहा गया था कि नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती जल्द से जल्द शुरू किया जाए। लेकिन अब यहाँ पे शिक्षा विभाग कह रहा है कि जब तक नियमावली को संशोधित नहीं किया जाएगा तभी तभी तक यहाँ पे नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती नहीं आ नहीं आएगी। तो अब देखते हैं कब नियमावली संशोधित होती है। साथ ही जो गतिमान शिक्षक भर्ती चल रही है उसका डिसीजन सरकार या शिक्षा विभाग किस टाइप से लेती है, क्या बीएड सम्मिलित रहता है वर्तमान शिक्षक भर्ती में या उनको भी बाहर कर दिया जाता है। बाकी जो भी अपडेट आता है आपको बता दिया जाएगा वीडियो के माध्यम से। बाकी इस बार थोड़ा वीडियो थोड़ा लेट हुई है, उसके लिए सॉरी।